Welcome friends, इस वीडियो में हम सीखेंगे हम audacity पे ऑडियो फाइल के साथ म्यूजिक कैसे पैच कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। अगर आप एक वॉइस आर्टिस्ट हैं, आप अपने डेमो सैंपल्स तैयार कर रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि आपको वॉइस ओवर डिलीवर करना है और आपको ये बोला गया है कि आपको उसके साथ, उस फाइल के साथ म्यूजिक भी पैच करके देना है। या फिर आप एक podcaster हैं, आपको पॉडकास्ट का एपिसोड रिकॉर्ड करना है, तो जाहिर सी बात है अगर आप उसके साथ म्यूजिक अटैच करेंगे, पैच करेंगे तो वो सुनने में ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, एंगेजिंग लगेगा। सो हम सीधा यहाँ पे सबसे पहले फाइल इंपोर्ट करते हैं जो हमारी वॉइस ओवर रिकॉर्डिंग है। ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक ऑडियो ले रहा हूँ यहाँ पे, तो ये है ऑडियो और ऑलरेडी हमने एक म्यूजिक का जो एम पी थ्री फाइल है वो डाउनलोड कर रखा है, उसको भी हम इंपोर्ट करते हैं। तो हमने म्यूजिक जो है वो इंपोर्ट कर लिया है। अब सबसे पहले ये ट्रैक है और ये म्यूजिक है, तो सबसे पहले हम इसे, ये स्टीरियो फॉर्मेट में, मोनो फॉर्मेट में आप देख सकते हैं, तो जितना हमें नहीं चाहिए उतना हम इसे डिलीट कर देते हैं अभी। अब जो है आप एक बार हम सुनते हैं इसको,
स्वाद में मीठे अनार के फायदों के बारे में आपने जरूर सुना होगा।
इसका वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो हम काम करते हैं, इसका जो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं एम्पलीफाई, और इसको हम ऑब्वियसली नेगेटिव करेंगे तो सपोज मैं लगभग 5 के स्केल तक इसे कम कर देता हूँ, 5.3। तो अब देखते हैं कम हो गया। अब एक बार दोबारा सुनते हैं।
स्वाद में मीठे अनार के फायदों के बारे में आपने जरूर सुना होगा।
तो अगर हम इसे थोड़ा और कम करना चाहते हैं तो देख सकते हैं अब एक बार,
स्वाद में मीठे अनार के फायदों के बारे में आपने जरूर सुना होगा, लेकिन आपको।
अब ये सही लग रहा है सुनने में, आप और भी कम करके देख सकते हैं। अब एक चीज, शुरुआत में हम चाहते हैं कि म्यूजिक थोड़ा कम इंटेंसिटी से शुरू हो, उसके बाद वो पकड़ बनाए, तो एक ऑप्शन होता है यहाँ पे फेड इन। तो आप देख सकते हैं शुरुआत में इसकी इंटेंसिटी थोड़ी कम हो गई, और जब एंड में आते हैं तो उसको हम कर देते हैं फेड आउट, मतलब धीरे धीरे उसकी इंटेंसिटी म्यूजिक की कम होनी चाहिए। जैसे वीडियो जैसे होता है ना, ऑडियो खत्म हो रहा है, उसको फेड आउट कर दिया, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो ये सब करने के बाद हम इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। कैसे एक्सपोर्ट करते हैं इसे, यहाँ से आप सीधा एक्सपोर्ट एस एम पी थ्री या जो भी वेव फॉर्मेट में चाहिए हो। अब मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूँ म्यूजिक के बारे में। ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जो है मैं आपको इस वीडियो के जरिए बताना चाह रहा हूँ। पहली बात, कहीं से भी आप म्यूजिक फेच करते हैं वो royalty-फ्री होना चाहिए, आपको पता भी होगा। लेकिन उसके अलावा एक बार मैं ऑनलाइन जाता हूं तो शायद मैं ज्यादा बेहतर बता पाऊंगा। आप सपोज करिए देखते हैं royalty-free music, हमने सीधा यहाँ पे डाला royalty-free music और ये एक website आ गई royalty-free music। एक बार हम इस पे जाते हैं और जैसे आप देख सकते हैं अलग-अलग म्यूजिक फाइल्स आपके सामने आ रही है जॉनर के हिसाब से। तो एक बार हम इसे प्ले करके देखते हैं।
तो ठीक है, आप यहाँ पे सुन सकते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज है, डाउनलोड। जब हम डाउनलोड करते हैं ना तो यहाँ पे आ रहा है फ्री लाइसेंस विथ एट्रीब्यूशन, खुद लिखा हुआ है यहाँ पे, you can use this music for free in your multimedia project, that is online videos, YouTube, Facebook, websites, as long as you credit bensound dot com in the description. ये देख रहे हैं ना, एक फॉर एग्जाम्पल म्यूजिक, तो म्यूजिक ये जो लाइन है ये हमें कॉपी करके पेस्ट करनी होगी अपनी डिस्क्रिप्शन में अगर हम इसको यूट्यूब पे डाल रहे हैं, और अगर हम नहीं इसको एट्रीब्यूशन देना चाह रहे तो हमें इसको परचेज करना पड़ेगा। तो मैं आपको ये बात कन्वे करना चाहता हूँ, अगर आप royalty-free music सर्च करते हैं, आप सर्च करिए royalty-free music without attribution, मतलब आपको कोई क्रेडिट देने की जरूरत नहीं है। एक बार हम पीछे जाते हैं, अब चाहे गूगल पे आप सर्च करिए, यूट्यूब पे सर्च करिए, आपको सिंपल एक लाइन डालनी है विदाउट क्रेडिट या विदाउट एट्रीब्यूशन। तो अब जैसे आप डालेंगे तो आपको वही सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे यहाँ पे आ रहे हैं 11 places to find royalty free music, यहाँ पे अलग-अलग वेबसाइट्स के लिंक आ रहे हैं यहाँ पे, और जो है आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं। इससे भी बढ़िया ऑप्शन है, आप यूट्यूब के अकाउंट से ही सर्च करिए। जैसे मैं आपको शो करता हूँ एक बार, मैं अपने यूट्यूब अकाउंट पे लॉगिन कर चुका हूँ। अब यहाँ पे एक जगह होती है यूट्यूब स्टूडियो, यूट्यूब स्टूडियो पे गए, यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाके यहाँ पे सबसे बढ़िया ऑप्शन ऑडियो लाइब्रेरी, आपको सारे म्यूजिक यहीं पे मिल जाएंगे। ऑडियो लाइब्रेरी पे गए, अब जब यहाँ पे आप सर्च करते हैं तो यहाँ पे एक होता है सर्च फिल्टर, और इस पे आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड. तो ये आपने फिल्टर लगाया तो अब सारे वही आपको ऑप्शन मिलेंगे जिसमें आपको एट्रीब्यूशन देने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा जो भी हम जॉनर के हिसाब से चाहते हैं, जॉनर सपोज करो यहाँ पे आ रहा है क्लासिकल, सिनेमैटिक, ये सारी चीजें इसमें आ रही है, आप देख सकते हैं। हमने क्लासिकल डाल दिया, फिर अप्लाई कर दिया। तो यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आपको कोई म्यूजिक पसंद आया, इसमें आपने सुना है कोई म्यूजिक, तो जैसे ही आपको ठीक लगा आप इसे यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, और इसमें आपको एट्रीब्यूशन देने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से हमने डिस्कस किया म्यूजिक कैसे ढूंढा जा सकता है। और फाइनली जैसा आपको पता है आपको इसको एक्सपोर्ट करना है। उम्मीद है ये वीडियो आपको यूजफुल रहेगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसमें और भी कई तरह के वीडियोस, audioediting को लेकर, माइक्स को लेकर, वॉइस इंडस्ट्री को लेकर और भी काफी कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। जल्द ही हम आएंगे एक नए वीडियो के साथ। Thank you.